Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सरलीकरण के प्रश्नों को हल करेंगे, तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखते रहें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है तीन दशमलव तीन छः गुणा तीन दशमलव तीन छः ऋण दो दशमलव नौ नौ गुणा दो दशमलव नौ नौ बटे बराबर क्या होगा। तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पर हमें दिया गया है तीन दशमलव तीन छः गुणा तीन दशमलव तीन छः, तो इसको हम लिख सकते हैं तीन दशमलव तीन छः का वर्ग, ठीक है, ऋण यहाँ दिया है दो दशमलव नौ नौ, दो बार है तो इसको भी लिख सकते हैं दो दशमलव नौ नौ का वर्ग बटे हो जाएगा शून्य दशमलव तीन सात, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक सर्वसमिका लगाते हैं, ये सर्वसमिका होती है ए का वर्ग ऋण बी का वर्ग बराबर होता है एक कोष्टक में ए धन बी और एक कोष्टक में होता है ए ऋण बी, ठीक है। तो ये सर्वसमिका लगाते हैं तो यहाँ क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तीन दशमलव तीन छः धन दो दशमलव नौ नौ एक कोष्टक में, दूसरे कोष्टक में हो जाएगा तीन दशमलव तीन छः ऋण दो दशमलव नौ नौ, ठीक है, बटे में दिया गया है हमें शून्य दशमलव तीन सात दिया गया है, ठीक है। आगे हल करते हैं। अब देखिए इनको जोड़ लेते हैं और यहाँ घटा लेते हैं, तो जोड़ना घटाना यहाँ करते हैं। ये हो गया तीन दशमलव तीन छः धन दो दशमलव नौ नौ, जोड़ देते हैं, छः और नौ कितना हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह की पाँच कितना बचा एक, तो यहाँ हो गया तीन और एक चार, चार और नौ तेरह, तेरह की तीन कितना बचा एक, ठीक है। तो एक और तीन चार, चार और दो छः, तो ये हो गया छः दशमलव तीन पाँच, ठीक है। तो यहाँ लिख देंगे इसके पूरे का जोड़ कितना हो गया छः दशमलव तीन पाँच, फिर से गुणे में है गुणा, इसको हल करते हैं, ये यहाँ पर है तीन दशमलव तीन छः, यहाँ जोड़े थे यहाँ घटाना है, ठीक है, दो दशमलव नौ नौ घटा देंगे। अब देखिए यहाँ पर छः में से तो नौ घटता नहीं, एक उधार ले जाएंगे तो यहाँ हो गया सोलह, सोलह में से नौ गए कितना बचेगा सात, ठीक है। यहाँ एक उधार ले गए थे तो यहाँ बचा दो, अब दो में से नौ भी नहीं घटता तो यहाँ से एक उधार ले गए, ठीक है। यहाँ कितना हो गया बारह, बारह में से नौ गए कितना बचेगा तीन।
दशमलव, देखिए यहाँ से एक उधार ले गए थे तो यहाँ बचा दो, दो में से दो गया शून्य, ठीक है, तो ये कितना आ गया, इनका घटाव आ गया शून्य दशमलव तीन सात, बटे में है हमारे पास शून्य दशमलव तीन सात, ठीक है। तो देखिए ये शून्य दशमलव तीन सात से शून्य दशमलव तीन सात को काट देंगे तो कितना बच जाएगा हमारे पास, छः दशमलव तीन पाँच, ठीक है, तो ये छः दशमलव तीन पाँच इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, करणी चार गुणे में है कोष्टक के अंदर चार धन दो ऋण कोष्टक के अंदर पंद्रह ऋण नौ धन कोष्टक के अंदर दो गुणा दस बराबर क्या होगा। तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। देखिए सबसे पहले इसका नियम होता है, सबसे पहले कोष्टक को हल करना है, उसके बाद भागित चिन्ह को, फिर गुणे को, इसके बाद जोड़ना और घटाना, इसी क्रम में हमें हल करना होता है। तो देखिए सबसे पहले इन कोष्टकों को हल करते हैं। तो ये हो जाएगा करणी चार, कोष्टक को हल करेंगे, चार धन दो कितना होता है, छः होता है, ऋण यहाँ पर देखिए पंद्रह में से नौ जाएगा, कितना बचेगा, छः, धन दो गुणा दस कितना होगा, दस दूनी बीस। अब देखिए करणी चार मतलब इसको क्या लिखते हैं, यहाँ पर देखते हैं, यह है करणी चार, चार का एक का वर्ग है, चार होता है दो का वर्ग, ठीक है, तो वर्ग से वर्गमूल कट जाएगा, तो करणी चार का मान कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो ये हो गया दो गुणा छः ऋण, ये हो गया छः धन बीस, ठीक है। अब देखिए ये कितना हो गया, छः दूनी बारह ऋण छः धन बीस। अब देखिए धन वालों को जोड़ देते हैं और ऋण वाले को घटा देते हैं, तो धन वाला है बीस और बारह भी धन में है, बीस और बारह कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया बत्तीस ऋण छः। अब देखिए बत्तीस में से छः घटाएंगे कितना बचेगा, छब्बीस बचेगा, तो छब्बीस इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, यदि x ऋण दो बराबर एक हो तो तीन एक्स वर्ग धन पाँच एक्स धन दो का मान ज्ञात करो। तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। देखिए हमें दिया गया है x ऋण दो बराबर एक, तो सबसे पहले x का मान निकालते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, देखिए ये दो का इधर पक्षांतरण करते हैं तो यह हो जाएगा x बराबर एक धन दो, क्योंकि ये इधर ऋण में था, इस पक्ष में जाएगा तो धन में हो जाएगा, तो बराबर x बराबर हो जाएगा एक और दो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक है। तो अब हमें मान ज्ञात करना है तीन एक्स वर्ग तीन एक्स वर्ग धन पाँच एक्स धन दो का। तो उसमें x का मान प्रतिस्थापित करते हैं, ठीक है। तो x जहाँ जहाँ है वहाँ पर तीन रखना है, तो ये हो जाएगा तीन, तीन का वर्ग, x की जगह आ गया तीन, धन पाँच, x की जगह तीन, धन दो, ठीक है। अब देखिए आगे हल करते हैं तो यह हो गया तीन गुणा, ये गुणे में है, तीन का वर्ग क्या होता है तीन तिया नौ, धन पाँच का गुणा तीन से होगा, कितना आएगा पाँच तिया पंद्रह, धन दो, ठीक है। नौ तिया कितना होता है सत्ताईस, धन पंद्रह धन दो, ठीक है। तो अब इसको जोड़ देते हैं यहाँ पर, पंद्रह और दो सत्रह, और सत्रह और सत्ताईस कितना होता है चौवालीस होता है, ठीक है। तो चौवालीस इसका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन में यदि देखें तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को subscribe कर दें और बेल आइकन बटन को दबा दें। धन्यवाद।